Hello everyone, welcome और welcome back to my channel easy life with Varsha. तो हाजिर हूँ मैं आप सबके सामने फिर से एक नए प्रोडक्ट का रिव्यू लेकर। जैसे कि आप सबको पता है मैं प्रोडक्ट्स के रिव्यूज़ करती हूँ, साथ ही साथ होम रेमेडीज़ भी शेयर करती हूँ आप लोगों के साथ। मेकअप से रिलेटेड वीडियोज़ आते हैं मेरे इस चैनल पर, फैशन, लाइफस्टाइल, मेकअप से रिलेटेड वीडियोज़ होते हैं। तो आपको भी किसी प्रोडक्ट का रिव्यू चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं रिव्यू ज़रूर लेकर आऊँगी। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो शुरू करते हैं और मैं बताती हूँ कि आज मेरे पास क्या है। तो ये है मेरे पास क्लेंस्टा, क्लेंस्टा का एक्सट्रीम हेयर रिपेयर शैम्पू, ठीक है, restore dull and damage hair. तो क्लेंस्टा जो है ये डल और डैमेज हेयर को रिपेयर करता है, एक्सट्रीम मतलब एग की क्वालिटीज के साथ है। इसमें है 0.10% एग प्रोटीन एक्सट्रैक्ट, ठीक है। इसमें दिया गया है कि plus ten percent extra with the power of egg protein extract, मतलब इसमें 10% एक्स्ट्रा पावर है एग की, एग प्रोटीन की। तो इसके जो मेन इंग्रेडिएंट है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी सबसे पहले कि इसमें 0.10% एग प्रोटीन एक्सट्रैक्ट है, 0.02% hydrolysed silk protein है, 0.1% Biotin है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये सारी चीज़ें क्या है। इन्हें मैंने पढ़ के तो बता दिया, पर इसके बारे में मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूँगी कि एग प्रोटीन एक्सट्रैक्ट जो होता है ये आपके बालों को हाइड्रेशन देता है, नरिश करता है, साथ ही साथ जो dry scalp होते हैं, बालों की जो स्किन होती है उसको नरिशमेंट देता है और बालों की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है, बालों की ग्रोथ को अच्छा करता है, साथ ही साथ रीग्रोथ में भी हेल्प करता है। मतलब अगर आपके बाल झड़ चुके हैं तो नए बाल उगाने में भी एग प्रोटीन बहुत हेल्प करता है। सेकेंड जो है मेन इंग्रेडिएंट वो है Hydrolyzed silk protien. ये जो है ये इम्प्रूव करता है to shine of the hair, मतलब ये बालों की शाइन को मेंटेन रखता है, साथ ही साथ प्रिवेंट करता है breakage से। जो बालों में breakage होते हैं, बाल दो तरह के बाल झड़ते हैं। पहला क्या होता है, बाल आपके जड़ से निकलते हैं। दूसरा जो होता है वो बाल आपके टूटते हैं, बीच बीच में से टूटते हैं। आपने देखा होगा बहुत सारे बाल जो होते हैं जो बीच से टूट जाते हैं उन्हें हम breakage कहते हैं, और जो जड़ से निकलते हैं उन्हें हम हेयर फॉल कहते हैं। तो जो breakage होता है बालों में, तो बाल छोटे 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 जब आप कॉम करते हो, बाल बना लेते हो, तो बाद में छोटे छोटे बाल दिखने लग जाते हैं, वो आपके breakage होते हैं। तो ये प्रिवेंट करता है आपको breakage से, हाइड्रो सॉरी Hydrolyzed silk protien, ठीक है। एंड Help it retain moisture of long period of time और हेल्प करता है लॉन्ग टाइम मतलब लंबे समय तक आपके बालों में मॉइस्चर मेंटेन रखता है। थर्ड जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है biotin. Biotin helps to improve scalp circulation, increase hair density, strength hair follicles, it helps hair feel more nourishment and thicker. ये बालों को मोर नरिशमेंट मतलब ज़्यादा नरिशमेंट देता है और साथ ही साथ बालों को घना, जैसे कि आपने सुना होगा लंबा घना और मजबूत बनाए रखे, तो Biotin का काम है बालों को थिकनेस देना, मजबूत बनाए रखना। तो इसके जो तीन मेन इंग्रेडिएंट्स थे, बाकी के जो इंग्रेडिएंट्स है बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। तो इसको यूज़ कैसे करना है उसके बारे में जान लेते हैं। How to use: gently massage shampoo on wet hair and scalp with finger tips to work into a lather, rinse thoroughly and follow it up with our conditioner. मेरे पास वैसे सिर्फ शैम्पू है, कंडीशनर का कोई रिव्यू नहीं है मेरे पास, पर सेम आप जैसे शैम्पू यूज़ करते हैं वैसे ही यूज़ करना है। आपको बालों को वेट कर लेना है और सिंपली हल्के हल्के से मसाज करके, मोस्टली स्कैल्प पे ज़्यादा मसाज करना है, क्योंकि हम ज़्यादातर लोग क्या करते हैं जब हेयर वॉश करते हैं तो वो बालों को घसते हैं। पर मैं आपको बता दूं कि अगर आप शैम्पू या कोई भी चीज़ ऑयलिंग कर रहे हैं, शैम्पू यूज़ कर रहे हैं, तो आपको स्कैल्प को क्लीन करना होता है, ना कि बालों को। जब आपके स्कैल्प क्लीन होंगे तो आपके बाल भी क्लीन होंगे। तो पहले आपको स्कैल्प को क्लीन करना है और किसी भी प्रोडक्ट का आप इस्तेमाल करते हैं तो उसे स्कैल्प पे ज़्यादा इस्तेमाल करना है। कंडीशनर की बात मैं यहाँ पे नहीं कर रही हूँ, नहीं तो आप कंडीशनर स्कैल्प पे लगाएंगे, हेयर फॉल हो जाएगा, फिर आप कहेंगे कि आपने मुझे बताया, आपने बताया था। तो कंडीशनर नहीं अप्लाई करना है, हेयर मास्क नहीं अप्लाई करना है, शैम्पू या जो भी शैम्पू वगैरह आप यूज़ करते हैं तो आप स्कैल्प की क्लीनिंग कीजिए पहले। फिर बहुत सारे लोग स्कैल्प पे लगाएंगे, ऐसे ऐसे किया, उसके बाद यहाँ पे वॉश करते हैं, बालों को क्लीन करते हैं। स्कैल्प को क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। स्कैल्प अच्छे से क्लीन होंगे तभी नरिशमेंट मिलता है, तभी इसकी जो क्वालिटीज़ हैं कि ये आपके स्कैल्प को ड्राइनेस से दूर रखता है, नरिशमेंट देता है, तो वो यहीं देता है बालों के जड़ों में, ना कि यहाँ बालों में। ठीक है, यहाँ से अगर जैसा कोई पौधा है, आप पान, पानी जड़ों में डालते हैं, बाकी जगह तो बाद में ऊपर से छिड़क दिया वो ठीक है, लेकिन जड़ें मजबूत होंगी तो ही होगा। और सिर्फ शैम्पू यूज़ करने से कुछ नहीं होता है, हेयर ऑयलिंग भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो बालों की ऑयलिंग करना भी बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं शैम्पू की, मैं एक अलग डायरेक्शन में चली गई। तो ये जो है डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है, ऑल हेयर टाइप्स है, 250 एम एल की ये बॉटल है जिसका प्राइस है थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़। ठीक है, तो ये आपको थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ में मिल जाएगी। ये कुछ इस तरीके की बॉटल है, आप देख सकते हैं।
इसी तरीके की रिसीव हुई थी, इसके ऊपर ऐसा कुछ नहीं था, मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया था। आप चाहें तो आप अमेज़ोन से ऑर्डर कर सकते हैं, नायका से भी वहाँ पे भी मिल जाएगा। तो इसमें ten percent extra with the power of egg protein extract, तो मतलब Egg की क्वालिटी सबसे ज़्यादा है। Egg के बारे में बालों के लिए अंडा तो बहुत अच्छा होता ही है, द बेटर वे. सो ये पैराबीन फ्री है और क्या है, नॉन टॉक्सिक है, पेस्टिसाइड फ्री है, मतलब इसमें पेस्टिसाइड नहीं है। बात करूँ मैं इसकी सेल्फ लाइफ की, तो इसकी सेल्फ लाइफ जो है वो यूज़ बिफोर ट्वेंटी फोर मंथ्स, यानी कि चौबीस महीनों के पहले, दो साल, मतलब दो साल तो वैसे भी नहीं चलने वाला अगर आप हमेशा यूज़ करते हैं। वीक में दो बार शैम्पू यूज़ करना बहुत ज़रूरी होता है, अगर आप दो बार यूज़ करते हैं तो वैसे भी नहीं चलेगा, पर चौबीस महीने तक ये चल सकता है, ठीक है। तो उम्मीद है कि इसके बारे में मैंने सब कुछ आपको बता दिया है। आई होप कि आप सबको रिव्यू अच्छा लगा होगा, वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में आ, किसी नए प्रोडक्ट के रिव्यू या फिर कोई होम रेमेडी लेकर या फैशन से रिलेटेड वीडियोस। तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.